मैं आपका राना जवाद अहमद फिर से हाज़िर हूँ आज एक नई वीडियो में। आज हम जिस लैपटॉप को आपके सामने लेके आए हैं वो है hp Zbook 15U G3, Core i7 में सिक्स जनरेशन है, सोलह जी बी रैम, पाँच सौ बारह G B S S D के साथ हमें ये मॉडल मिलता है और साथ हमें दो जी बी ग्राफिक कार्ड मिलता है ए एम डी का फायर प्रो। तो लैपटॉप को कैसे चेक किया जाता है, प्रोफेशनल वे में कैसे चेक किया जाता है, किस तरीके से हमने इसकी बैटरी हेल्थ चेक करनी है, ग्राफिक कार्ड को कैसे देखना है और क्या क्या चीज़ें हैं जो लैपटॉप को चेक करने से पहले, बाय करने से पहले आपको चेक करना ज़रूरी है। तो आज हम इस वीडियो में इसी के अबाउट बात करने वाले हैं। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो काइंडली चैनल को सब्सक्राइब कर दें, लाइक करें वीडियो को और शेयर करें दोस्तों में, ताकि लोग इस वीडियो से फ़ायदा उठा सकें। तो चलें जी, चलते हैं वीडियो की तरफ। इस टाइम ये हमारे पास hp Zbook 15U G3 model मिल जाता है। बात की जाए तो लैपटॉप स्लिम है। यहाँ पे हमें पोर्ट्स देख सकते हैं जी, सी पोर्ट भी मिल जाती है, डिस्प्ले पोर्ट मिल जाती है, सुपर फास्ट हमें यूएसबी पोर्ट मिल जाती है, सिम का ऑप्शन मिल जाता है, साथ चार्जिंग का ऑप्शन हमें मिल जाता है। और दूसरी साइड पे देखें तो हमें हीट सिंक के साथ एक यूएसबी पोर्ट और वीजीए मिल जाता है। तो इसको मैं चेक करूँगा कि सिंगल हैंड खुलता है कि नहीं खुलता। जी बिल्कुल खुल जाता है, तो ये पास हो गया। चलिए जी, इसको हम इसकी स्पेसिफिकेशन को भी ऑन कर लेते हैं, देख लेते हैं। और यहाँ पे Backlit Keyboard लाइट आप देख सकते हैं, Backlit Keyboard लाइट है। डिस्प्ले भी इसका यू एफ एच डी में मिलेगा, जी बुक का लोगो में यहाँ पे मिल जाता है, कोर आई सेवन का हमें यहाँ पे लोगो मिल जाता है, साथ ही हमें ये इसका बायोमेट्रिक इसका थंब भी मिल जाता है। ठीक हो गया जी। यहाँ पे भी कुछ कीज़ दो मिल जाती हैं, साउंड की और वाईफाई की, और यहाँ पे एलईडी लाइट के साथ हमें पावर ऑन ऑफ का बटन मिल जाता है। ये जी इसका इस टाइम हमारे पास डिस्प्ले आ चुका है। चलिए जी, सबसे पहले वीडियो में देर नहीं करते, सबसे पहले मैं आपको बता देता हूँ, डायरेक्ट एक्स लिख के आपने सबसे पहले जो है डायरेक्ट एक्स लिखना है और इसकी स्पेसिफिकेशन को चेक करना है कि ये बेसिकली चीज़ है क्या, मॉडल कौन सा है, विंडो कौन सी है, सारी चीज़ें हमें यहाँ पे पता चल जाती हैं। ये देख सकते हैं आप, यहाँ पे आपको डेट आज की बता रहा है, विंडो टेन प्रो बता रहा है कौन से वर्जन की हुई हुई है। यहाँ पे हमें मॉडल मिल जाता है hp Zbook 15U G3, Intel core i7 six generation U processor है, लेकिन फोर सी पी यूज़ के साथ है। इसी में हमें एट सी पी यूज़ के साथ भी मॉडल मिलता है। सोलह जी बी रैम इंस्टॉल्ड है, डायरेक्ट एक्स ट्वेल्व है। नेक्स्ट कर लेते हैं। यहाँ पे हमें जो डिस्प्ले इंटेल का बता रहा है वो कौन सा है, फाइव ट्वेंटी है। और जो नेक्स्ट है वो रेंडर में हमें A M D Fire Pro V four one nine zero M मिल जाता है और ये टू जी बी का है। यहाँ पे अपनी डिस्प्ले मेमोरी देखनी है, टू जी बी टोटल ये टेन जी बी का बन जाता है।
यहाँ पे साउंड देख सकते हैं और साथ ही आपने इनपुट देख लेना है, आपको सारी चीज़ें मिल जाएंगी। कोई मसला होगा तो यहाँ पे नोट में ऐड वो कर देता है, ड्राइवर ना हो तो भी वो ऐड इसमें कर देता है। दूसरा हमने क्या करना होता है, यहाँ से हमने कंट्रोल शिफ्ट एस्केप दबाना है। यहाँ से आपने देखना है प्रोसेसर की गीगाहर्ट्ज़ स्पीड कितनी है, कितने कोर हैं, कितने लॉजिकल प्रोसेसर हैं। यहाँ पे सी पी यूज़ में आना है, सी पी यूज़ में आपने यहाँ से आगे देख लेना है। सी पी यूज़ में देख सकते हैं कोर हमें दो मिल जाते हैं, लॉजिकल प्रोसेसर चार और कैशी हमें इसकी चार मिल रही है, चार एम बी। गीगाहर्ट्ज़ हमें टू पॉइंट सिक्स गीगाहर्ट्ज़ इसमें हमें मिलते हैं और इसकी बेस स्पीड है two point eight one gigahertz में। मेमोरी में देखेंगे कि रैम एक लगी है कि दो लगी हुई है। इसमें सिक्सटीन जी बी की you slot one of to एक लगी हुई है, इसमें सोलह जी बी की रैम। हम यहाँ पे डिस्क देख लेंगे, डिस्क कौन सी लगी हुई है। डिस्क इसमें पाँच सौ बारह जी बी की एस एस डी लगी हुई है, तोशिबा की बड़े वाली। अच्छा जी, यहीं से आपने जी पी यू वन देख लेना है। जी पी यू वन में आपको यहाँ पे फायर प्रो यहाँ पे आपको बता देगा ये वाला मॉडल लगा हुआ है, कितने लगा हुआ है, दो जी बी का लगा हुआ है। ये थ्री डी वर्क के लिए हमें काम देगा, कॉपी के कॉपी करते हुए ये ग्राफिक कार्ड चलता है। वीडियो इनकोडर मतलब जब आप वीडियो रेंडर कर रहे होते हैं तब काम करता है, कंप्यूट में काम करेगा, मतलब आप लाइक हैवी सॉफ्टवेयर चला रहे हैं, हैवी एडोब फोटोशॉप इलस्ट्रेटर टाइप की चीज़ें चला रहे हैं, उसके अलावा आप वीडियो रेंडर कर रहे हैं, कॉपी डाटा करना है, फास्ट थ्री डी पे आपने काम करना है, यूनिटी थ्री डी पे काम करना चाह रहे हैं, तो यह ग्राफिक कार्ड उस चीज़ के लिए रिकमेंडेड आपको करेंगे हम। तो ये उस ग्राफिक का उसके लिहाज से काफ़ी बेहतरीन चीज़ आपको ये मिल जाती है। दूसरा आपने क्या होता है जी, वाइट स्क्रीन में इसके वाइट स्पॉट्स वगैरह देख लेने होते हैं, कोई वाइट स्पॉट तो नहीं है, आपने फुल स्क्रीन करके देखना, कोई भी मसला मसाला होगा तो आपको वो चीज़ वाइट में नज़र आ जानी चाहिए। आपने अब क्या करना है, बैटरी हेल्थ चेक करनी है तो सी एम डी लिखना है, यहाँ पे आपने पावर सी एफ जी लिखना है। यहाँ पे मैं आपको डिस्क्रिप्शन में इसकी कमांड दे दूँगा, डिस्क्रिप्शन में आप कमांड कॉपी करके यहाँ पे पेस्ट करके बैटरी चेक कर सकते हैं। तो आपने power C F G space battery report लिखना है, साथ इंटर करेंगे तो ये आपको पाथ मिल जाएगा। पाथ यहाँ से आपने कॉपी कर लेना है, कॉपी करके आपने माई कंप्यूटर खोलना है और ऊपर वाली ही बार में इसको पेस्ट कर देना है। शॉर्टकट की है, यहीं पे आपने इसको पेस्ट करना है, इंटर कर देना है, किसी भी ब्राउज़र में किएगा उसमें खोल लेना है, ठीक है। और यहाँ पे आपको यहाँ पे मॉडल के साथ नीचे आपको इंस्टॉल बैटरी मिल जाती है। इंस्टॉल बैटरी में आपने डिज़ाइन कैपेसिटी देखनी है, इकतीस हज़ार है, फुल चार्ज कैपेसिटी भी इकतीस है, साइकिल काउंट जीरो, मीन्स के इस टाइम बैटरी न्यू पड़ी हुई है। मैन्युफैक्चर आपने देख लेना कि एच पी है कि नहीं, एच पी नहीं है तो बैटरी चेंज है, अगर बैटरी रिपेयर्ड भी होगी तो बता देगा। साइकिल्स काउंट होना जब शुरू हो जाए तो बैटरी रिपेयर्ड होती है। तो सिंस से आपने देख लेना इस टाइम लैपटॉप जब से विंडो ये दो घंटे छियालीस मिनट लैपटॉप चला है, तो इसकी बैटरी टाइमिंग दो घंटे छियालीस घंटे छियालीस मिनट आपको नॉर्मली मिल जाएगी। लास्ट में आपने इसका कैमरा चेक कर लेना है, कैमरा खोल लेना है। एच डी कैम होता है, इनके कैम को ख़ास अच्छे नहीं होते।
ठीक है जी, एच डी कैम हमें मिल जाते हैं। तो इस टाइम लैपटॉप के आपने फिर प्राइस पे चले जाना है। और गेमिंग पे इसको मैंने चेक किया है, पबजी टाइप की गेम, जी टी ए फाइव टाइप की गेम इसमें आराम से नॉर्मली इजीली चल जाती है। बड़ी स्क्रीन है तो मज़ा भी आता है, फिफ्टीन पॉइंट सिक्स इंच स्क्रीन है एफ एच डी में। तो प्राइस की बात करते जाए तो ये आपको मार्केट में इसकी प्राइस वैल्यू मिलेगी एक लाख पंद्रह हज़ार, एक लाख बीस हज़ार और एक लाख तीस हज़ार तक भी इसका बजट मिलेगा, कंडीशन पर डिपेंड करता है। तो इस टाइम हमारे पास जो इसकी प्राइस आपको मिल जाती है वो एक लाख बीस हज़ार है। अगर आप मेरी वीडियो का रेफरेंस के साथ आप इस शॉपकीपर से अगर कांटेक्ट करते हैं और मेरे रिव्यूज़ Rating का चैनल का नाम बता के अगर आप उनसे लैपटॉप लेंगे तो आप बार्गेनिंग करने के बाद आपने टेन परसेंट मेरे चैनल से ऑफ करवाने हैं और इंशाअल्लाह आपको ये चीज़ टेन परसेंट ऑफ के बाद भी अच्छी प्राइस में मिल जाएगी। तो ये थी आज की हमारी वीडियो। अगर आप वीडियो में कुछ भी पूछना चाहते हैं तो कमेंट सेक्शन में आप मुझसे पूछ सकते हैं, तो मैं आपको उसका रिप्लाई कर दूंगा। तब तक के लिए मुझे इजाज़त दें, अल्लाह हाफिज़।
अस्सलाम वालेकुम, मैं आपका राना जवाद अहमद फिर से हाज़िर हूँ आज एक नई वीडियो में। आज हम जिस प्रोडक्ट को, जिस लैपटॉप।